चलिए आइए जानते हैं महादेव जी के shivling को प्रदक्षिणा किस प्रकार करनी चाहिए। सव्य अपसव्य पद्धति से महादेव जी के shivling को प्रदक्षिणा की जाती है। देखिए ये महादेव जी का shivling है, यहाँ से प्रदक्षिणा का आरंभ करना है। बाई तरफ मुड़ते हुए इस प्रकार जाते हुए यहाँ से यहाँ तक जाना होता है। इसे कहा जाता है सोमसूत्र। सोमसूत्र मतलब जहां पर से महादेव जी को अभिषेक किया जाता है और जल स्रोत निकलता है, उसे कहा जाता है सोमसूत्र। इस सोमसूत्र में शक्ति होती है, ये शक्ति का स्रोत होता है। जब इसे लांघा जाए तो लांघते समय पैर फैलते हैं और अपने अंदर जो अंतस्थ वायु होते हैं उनके प्रवाह पर विपरीत परिणाम होता है। शरीर और मन पर भी बुरा असर पड़ता है। इसलिए महादेव जी की अर्धचंद्राकार प्रदक्षिणाएं की जाती है। तो यहां पर आने के पश्चात फिर से यहां से घूम के ऐसे आना है, यहां पर, यहां से फिर से सोमसूत्र तक आना है और सोमसूत्र तक आने के पश्चात फिर से आपको यहां पर उपस्थित होना है। तो ये हो गई महादेव जी की प्रदक्षिणा। इस प्रकार महादेव जी को प्रदक्षिणा करते हैं।